Vijay Thalapathy की फिल्म leo का ट्रेलर आ चुका है। इस फिल्म को lokesh kanagaraj ने डायरेक्ट किया है। Vijay Thalapathy के क्रेज का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि फिल्म के ट्रेलर पर सिर्फ पांच मिनट में एक मिलियन से ज्यादा व्यू आ गया था। इस ट्रेलर को अलग-अलग भाषाओं के साथ अलग-अलग चैनल्स पर अपलोड किया गया है। वहीं अगर इस फिल्म के ट्रेलर को एक ही चैनल पर अपलोड करते तो एक मिनट में पांच या छह मिलियन व्यू आ सकते थे। ट्रेलर को शायद इसलिए अलग-अलग अपलोड किया होगा क्योंकि leo के hindi राइट्स गोल्ड माइंस के पास है और सैटेलाइट राइट्स sun tv के पास है, ऑडियो राइट्स सोनी म्यूजिक के पास है और ओटीटी राइट्स नेटफ्लिक्स के पास है। और अगर सभी राइट्स को मिलाया जाए तो चार सौ करोड़ से ज्यादा तो फिल्म पहले ही कमा चुकी है। और अब बात करें leo के ट्रेलर की तो ये एकदम Mass मसाला ट्रेलर था। अगर आपने lokesh kanagaraj की फिल्म कैथी और Vikram देखी है जो लोकेश सिनेमैटिक यूनिवर्स से कनेक्टेड थी, तो ये उसी सिनेमैटिक यूनिवर्स की तीसरी कनेक्टेड मूवी है। इस फिल्म को अनिरुद्ध रविचंद्रन ने म्यूजिक दिया है, जिन्होंने मास्टर, Vikram, जवान और जेलर में दमदार म्यूजिक दिया था। इस फिल्म के कास्ट में Vijay Thalapathy, Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Trasha जैसे सुपर एक्टर भी है। और कहा यह भी जा रहा है कि इस फिल्म में कमल हसन के Vikram और सूर्या के Rolex का कैमियो भी हो सकता है। और leo का बजट दो सौ से तीन सौ करोड़ का है। वहीं पहले न्यूज ये थी कि विजय इस फिल्म के लिए एक सौ बीस करोड़ की फीस लेंगे, लेकिन बाद में कंफर्म किया गया कि विजय इस फिल्म के रेवेन्यू शेयर का हिस्सा होंगे। यानी अगर फिल्म ज्यादा कमाएगी तो Vijay Thalapathy एक सौ बीस करोड़ लेंगे। और ट्रेलर देखकर तो ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि दमदार कमाई करेगी। फिल्म में एक बैक स्टोरी भी होगी। ये फिल्म तीन हिस्से में है, एक जब वह सोलह से सत्रह साल का होगा और एक जब वह यंग एज होगा और एक जब वह मिड एज का होगा। इन्हीं तीन स्टोरी के साथ फिल्म को दिखाया जाएगा। ट्रेलर में Action एक यूनिक तरीके से दिखाया गया है जो एक सिनेमैटिक वाइब देता है। इस फिल्म में एक छोटा सा Action सीन हाइना के साथ भी रखा गया है। ट्रेलर करीब दो मिनट चालीस सेकंड का है, लेकिन कहीं भी ये नहीं पता चलता कि फिल्म की स्टोरी क्या है। इस फिल्म में Vijay Thalapathy को कृष्णा ने आवाज दी है। फिल्म आ रही है उन्नीस अक्टूबर को। लेटेस्ट मूवी रिव्यू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।